हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. I am post doctorate in clinical medicine, metabolic science and the lifestyle disease and the relationship problem and the sexual problem. तो आज हम बात ये करेंगे कि आपका जो मॉर्निंग का ERECTION है वो क्या संकेत है, क्या मॉर्निंग के ERECTION होने से, ज़्यादा होने से कुछ चीज़ें होती हैं या कम होने से कुछ होती हैं, या किसी को ERECTION ना आए तो क्या कुछ बीमारी है, कुछ तकलीफ़ है, कुछ परेशानी है, उसके बारे में बात करेंगे। आ, जो हमारे पास क्वेरीज आई हैं वो तो क्वेरीज बहुत डराने वाली हैं, लेकिन उससे अलग जो सोशल मीडिया पे मैंने वीडियो देखे हैं इतने ज़्यादा कंफ्यूजिंग हैं, इतने ज़्यादा डिस्ट्रैक्टिंग करते हैं वो ब्रेन के आपके। तो प्लीज़ मैं आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ सबको कि सेक्स के बारे में या किसी भी चीज़ के बारे में, हेल्थ के बारे में सुनी सुनाई बातों पे यूट्यूबर्स जो आपको बताते हैं उससे आप प्लीज़ अपने हेल्थ को मत कंक्लूड करिए, अपने आप असेसमेंट मत करिए, अपने ऊपर कोई डायग्नोसिस मत ला दिए, अपने साथ ये अनजस्टिस अन्याय मत करिए, आप अपने दुश्मन मत बनिए। सबसे पहले मैं आपको एक बात क्लियर कर देता हूं कि यदि आपको morning erection नहीं होता है या मॉर्निंग में ERECTION कम होता है तो ना ही तो आप कम मर्द हैं, ना ही आप बीमार हैं, ना ही आपको कोई सेक्सुअल dysfunction है, ना ही आपको एंजाइटी है और ना ही आपको erectile dysfunction है। morning erection के कम ज़्यादा होने के मानसिक शारीरिक कुछ कारण होते हैं, उन कारणों को आप समझोगे तो आप पाओगे you are a completely normal man. But please make a request, मतलब सब लोग इस वीडियो को देखो, सब्सक्राइब करो, वीडियो को देख के ना समझने की कोशिश करो आप, और उसके बावजूद भी कोई कंफ्यूजन है, क्वेरीज है तो आप हमें लिखिए, हम उसको पढ़ेंगे और अगले वीडियो में फिर आपको ये हम कोशिश करेंगे कि आपको इसका आंसर दें। और उसके लिए हमने एक पूरी सीरीज बनाई है डॉक्टर से सवाल। Dr Kumar Education Clinic पे विजिट करिए यूट्यूब पे और डॉक्टर से सवाल वहाँ पे लिखिए, तो उस सीरीज में जितने भी आपके सवाल हैं, इफ बट मिथ्स, सबके बारे में डिटेल वीडियो है और आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स आपकी सॉल्व हो जाएंगी। अब आते हैं हम कि morning erection क्या है और वो क्यों होता है। देखिए, हम लगभग 24 घंटे में 4 से 6 बार ऑन एन एवरेज हमें ERECTION आता है एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग को। यदि हम यंग हैं, टीन एज में हैं या हम यंग एज में हैं, तो हमें आठ से दस बार भी ERECTION आ सकता है। और यदि हम पॉर्न देखते हैं या हम सेक्स के बारे में सोचते हैं या फिर हम सेक्सुअल रिलेशनशिप में हैं या हम अपने पार्टनर के साथ रिलेशनशिप में हैं या अपनी वाइफ के साथ हैं और हम उस तरह के माहौल में हैं तो हमारा ERECTION ज़्यादा हो सकता है। अब यदि हम थोड़े से डिप्रेस हैं, हमने बहुत अच्छी हमें नींद नहीं आई है, विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी है, थायराइड का प्रॉब्लम आपको है, ब्लड प्रेशर आपको है, एंजाइटी आपको है, डिप्रेशन आपको है, तो फिर आपका ERECTION का जो टाइम है वो कम हो सकता है, ड्यूरेशन भी कम हो सकती है। morning erection एक जर्नल सी बात है, एक जनरल कंसिडरेशन है। दुनिया भर के एंड्रोलॉजिस्ट और सेक्सोलॉजिस्ट और फिजिशियन जब आपके ERECTION को यानी ED को एनालाइज करते हैं तो वो आपसे जनरली एक क्वेश्चन पूछते हैं कि आपको morning erection आता है या नहीं। तो जनरली 90% लोगों को morning erection होता है, लेकिन 10% लोगों को morning erection ऐसा हो सकता है कि ना हो। देखो, जब हम सो रहे होते हैं तो दो तरह की हमारी स्लीप होती है। जब हमारी स्लीप साउंड स्लीप होती है, यानी कि हम एक डेड इंसान की तरह जब हम सो रहे होते हैं, हमारा कोई मोमेंट नहीं होता शरीर में, तो हमें कोई ERECTION नहीं होगा। लेकिन जब हमारा कॉन्शियस और सबकॉन्शियस ब्रेन, यानी कि हम ड्रीमिंग में होते हैं, जब हम ड्रीम देख रहे होते हैं, यानी हमारी आईज रिफ्लेक्टेड होती है, जब रिफ्लेक्शन कर रही होती है, तो हमारा ERECTION हो सकता है। यानी ड्रीम में भी कई बारी हम ERECTION महसूस करते हैं और बहुत सारे लोग ड्रीम में इंटीमेट हो जाते हैं, ड्रीम के दौरान वो इमेजिनेटरी सेक्स कर लेते हैं, ड्रीम के दौरान उन्हें नाइटफॉल हो जाता है। तो ये एक बहुत नॉर्मल सी सामान्य सी प्रक्रिया है। That is a complete normal physiology of the human body. इसके बाद दूसरी बात आती है कि सपोज किसी इंसान को morning erection नहीं आ रहा है तो वो बिल्कुल नॉर्मल है, ऐसा हो सकता है टेन परसेंट लोगों में। यदि आपको morning erection नहीं है तो आफ्टरनून में हो सकता है, नाइट में हो सकता है, बाद में हो सकता है। लेकिन कुछ समय ऐसा भी होता है कि आपको दो दो तीन तीन दिन बिल्कुल ERECTION नहीं आएगा, जब आप डिप्रेस्ड हैं, जब आप एंजाइटी में हैं, या फिर आप अपने मदर के साथ हैं, या आप अपने फादर के साथ हैं, या आप अपनी डॉटर के साथ हैं, या आप, आप अपनी कज़न के साथ हैं, या आप ऐसे किसी रिश्ते में हैं कि जहां आपको सेक्सुअल इंटीमेसी या उस तरह का इन्फेचुएशन अट्रैक्शन नहीं है, तो फिर आपको ERECTION नहीं आएगा। और दूसरा पार्ट है आपका मानसिक शारीरिक स्वास्थ्य। अब तीसरी बात आती है कि ERECTION का टाइम कम है और ERECTION बहुत कम होता है, तो इसका सीधा सा आंसर ये है कि आपको अपनी सेक्सुअल हेल्थ को स्क्रीनिंग कराना चाहिए। आपको erectile dysfunction हो सकता है, एंजाइटी हो सकती है, और आपका ब्लड का फ्लो टुवर्ड्स योर टेस्टीज और पेनिस वो कम हो सकता है। उसके लिए अच्छा प्रोटीन खाइए, कीगल एक्सरसाइज करिए और सेक्सुअली इन्वॉल्व रहिए।
टचिंग, हगिंग, किसिंग, स्मूचिंग वाले पार्ट पे जाइए और आप अपने पार्टनर के साथ डेली बेसिस ना हो लेकिन कुछ समय रखिए, एक दो घंटे, आधा घंटे, जो कि आपके इंटीमेटेड आवर्स होने चाहिए। इंटीमेटेड आवर्स को आप एंजॉय करिए, प्लस थोड़ा सा आप मेंटली उस दिन अपने को तैयार करिए, टच में रहिए, टेक्स्ट करिए, बात करिए, यानी you have to make yourself, your brain prepare for the intimacy and the sex. तो फिर आप देखेंगे ये सारी समस्याएं बिल्कुल ठीक हो गई हैं। लेकिन फिर भी किसी को ED या एंजाइटी की कोई प्रॉब्लम है तो आप डॉक्टर से कंसल्ट करें, एक एक चीज़ डिस्कस करें, कुछ जांच की ज़रूरत है तो जांच कराएं, सही दवाई लें, वियाग्रा, एक्स वाई जेड, अल्कोहल ये सब ना करें। इससे आपके सेक्स वाले स्वास्थ्य में कोई सुधार नहीं होगा, बल्कि आप एडिक्ट हो जाएंगे दूसरी चीज़ों के। Thank you very much and take care yourself.